तो अभी बहुत सारे लोगों ने Avatar Way of the Water देख लिया है और भाई इसका Box-Office कलेक्शन हर जगह तहलका मचाए हुए है। लेकिन आगे क्या, मतलब इसके बाद क्या होगा? आखिर जेम्स कैमरॉन ने इस यूनिवर्स के लिए क्या प्लान कर रखा है? नेक्स्ट मूवीज का टाइटल क्या होने वाला है और बिहाइंड द सीन अभी चल क्या रहा है? चलो आज इसकी बात कर लेते हैं। तो देखो 2010 में ही जब अवतार के सीक्वल का पता चला था तभी ये भी रिवील हो गया था कि इसके बाद भी अवतार के यूनिवर्स को और आगे एक्सपैंड किया जाएगा। इसके कुछ दिन बाद ही जेम्स कैमरॉन ने रिवील किया कि अवतार 3 एंड 4 भी आएगी। वैसे कुछ साल पहले ही इन मूवीज के टाइटल भी लीक हुए थे, उन पे मैं थोड़ी देर में आता हूँ, डिटेल में बात किया जाएगा। पहले बात कर लेते हैं avatr 3 की, जिसको 20 दिसंबर 2024 में रिलीज किया जाएगा। जेम्स कैमरॉन ने रिवील किया था कि वे ऑफ द वाटर की शूटिंग के साथ ही उन्होंने इसके थर्ड पार्ट की भी शूटिंग करना स्टार्ट कर दिया है। और शायद आपको पता नहीं होगा बट थर्ड पार्ट की भी पूरी शूटिंग ऑलरेडी 2 साल पहले ही 2020 में ही कंप्लीट हो चुकी है एंड तब से ही इसके वीएफएक्स पे काम चल रहा है। मतलब इसी से आप समझ सकते हो, अंदाजा लगा सकते हो कि जेम्स कैमरॉन स्पेशल इफेक्ट्स पे कितना टाइम देते हैं, कितना फोकस करते हैं। वैसे उन्होंने ये भी बोला था कि अवतार 2 एंड 3 जब सक्सेसफुल रहेगी तभी इसका फोर्थ पार्ट आएगा। लेकिन देखो 2019 में इसके वन ऑफ द प्रोड्यूसर ने बोला कि अवतार 4 का मोशन कैप्चर परफॉर्मेंस कंप्लीट हो चुका है। सिंस इस तरह के सीन्स को शूट करने में स्पेशल मोकैप सूट की जरूरत पड़ती है एंड इनको बार बार कैरी करना, डिफरेंट सेट पे ले जाना प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ाता है, इसलिए सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ का परफॉर्मेंस कैप्चर एक बार में ही कर लिया गया। इवन जो रियल कैरेक्टर्स की फिल्मिंग होती है वो भी 1/3 2019 में ही कंप्लीट हो चुकी थी। तो अभी तक तो समझो कि यार अवतार 4 के भी पोस्ट प्रोडक्शन पे काम चल रहा होगा। वैसे इसका ऑफिशियल रिलीज डेट अभी के लिए दिसंबर 18 2026 रखा गया है। लेकिन देखो ये यूनिवर्स यहाँ नहीं रुकता। जेम्स कैमरॉन ने रिसेंटली अनाउंस किया था कि हाँ अवतार 5 भी आएगी दिसंबर 22 2028 में। लेकिन हाँ उन्होंने ये भी बोला कि वो अभी श्योर नहीं है कि क्या वो ये मूवी खुद डायरेक्ट करेंगे या नहीं। तो हाँ अवतार 4 के बाद थोड़ी सी अनसर्टेनिटी है। इसी साल 2022 में एक और इंटरव्यू हुआ था जहां जेम्स ने रिवील किया कि उनके प्लान्स तो इवन अवतार 6 एंड 7 बनाने के भी हैं, लेकिन ये सब डिपेंड करता है इस फ्रेंचाइज के डिमांड पे, इसके सक्सेस पे। अगर फैंस का डिमांड रहा, ये यूनिवर्स सक्सेसफुल रही तो अवतार का ये यूनिवर्स 7 फिल्म्स में एक्सटेंड हो सकता है, नहीं तो यार फोर्थ पार्ट में ही इसका एंड हो जाएगा। चलो ये तो बात हो गई कि फ्यूचर में इस यूनिवर्स में क्या-क्या आ सकता है, लेकिन उनके स्टोरीज में क्या होगा। तो देखो कुछ साल पहले इन मूवीज के कुछ टाइटल्स लीक हुए थे जिससे स्टोरी का अंदाजा मिल जाता है। जैसे Avatar Way of the Water के नाम से ही पता चल जाता है कि इसमें एक नया पेंडोरा दिखाया जाएगा, एक नई सिविलाइजेशन दिखाई जाएगी जो कि पानी के आसपास रहते हैं। वैसे इन टाइटल से आप गेस कर सकते हो कि फ्यूचर में क्या पॉसिबिलिटी है। सबसे पहला एक लीक टाइटल है अवतार द टुलकुन राइडर। जिस क्रिएचर को हमने वे ऑफ द वाटर में देखा, ये उसी क्रिएचर की स्टोरी हो सकती है। देन है अवतार सीड बियरर। इस मूवी के टाइटल से ऐसा ही लगता है कि यहाँ ग्रेस की कैरेक्टर, उसकी बेटी किरी के कैरेक्टर, इन दोनों को एक्सप्लोर किया जाएगा कि आखिर वो कंसीव कैसे हुई थी। आपने मूवी देखी होगी तो समझ गए होंगे कि मैं क्या कह रहा हूँ। एंड थर्ड टाइटल जो लीक हुआ था वो है Avatar the quest of Eywa.
अब अवतार की यूनिवर्स के बारे में जानते हो तो एवा को तो जानते ही होगे। इस यूनिवर्स में एवा द ग्रेट मदर को एज गॉड दिखाया गया है, as form of energy and force दिखाया गया है, जिससे पेंडोरा एग्जिस्टेंस में है। तो इस लीक टाइटल से ही ऑब्वियस हो जाता है कि यहाँ इसी फोर्स को एक्सप्लोर किया जाएगा एंड ऑलरेडी हमें इसका थोड़ा hint way of the water में ही दे दिया गया। वैसे याद दिला दो कि ये सारे लीक टाइटल्स हैं, बट जेम्स कैमरॉन ने खुद बोला था कि ये सारे टाइटल्स को ऑलरेडी कंसीडर किया गया है, बट अभी के लिए कोई भी ऑफिशियल टाइटल फाइनलाइज नहीं हुआ है। पर फिर भी टाइटल से स्टोरी का जिस्ट तो मिल ही जाता है। इफ आपने वे ऑफ द वाटर देख ली है तो बताना विजुअल एक्सपीरियंस कैसा रहा। विजुअली मेरे लिए once in a lifetime experience था, पर स्टोरी ऑब्वियसली बहुत नॉर्मल सी थी। पर हाँ, इतने पैसे लुटाने के बाद भी वो सिनेमा एक्सपीरियंस वर्थ इट लगा। मैं तो संतुष्ट हूँ। avatar 2 में क्या-क्या टेक्नोलॉजीज यूज की गई हैं ये जानने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें एंड स्क्विड गेम्स में मेरा एनालिसिस देखने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then, be desi be nerd.